रात में जो कि है इसी में जो कि है सोना भी है, इसी में खाना भी है। कितना मेहनत लगता है एक तरबूज की खेती करने में, शायद किसी को पता नहीं है।
जी ज़्यादा जो कर्ज ले लेता है वो अपना खुदकुशी कर लेता है।
मतलब जान मार लेता है।
हाँ, जहर खा लेगा।
अरे का बताइल जाओ, खेती में तो इतना ना लगान बा, एकरा में बीघा में पचास हजार रुपया हमनी के लगाइला सब।
अच्छा।
आ जब कोनो बाढ़ पानी माने अगता चला वाला चैत में एगो पानी आवेला, जब ये आ जाला तो हमनी के नाकदम बोला देवेला।
अभी फसल सभी सही है, अभी चल रहा है अच्छा। वो जो बाढ़ नहीं आएगा, पानी नहीं आएगा तो सफल सभी हमारा निकल जाएगा।
पाला नहीं पड़ेगा तो सफल
पाला नहीं पड़ेगा तो अच्छा
पाला नहीं, पानी से बचे।
अगर ठंड नहीं पड़ेगा तो बच जाएगा।
हाँ हाँ।
सरकार तो अपना ही से हैरान है, यहाँ दंगा वहाँ फरसात वहाँ भूखमरी तो वहाँ भूखमरी तो यहाँ ऊ तो वहाँ ऊ तो वहाँ ऊ, ओकरा बाद विशेष इलेक्शन में मर जाता टेलू।
नमस्कार दोस्तों, अभी हम लोग बिहार के पूर्वी चंपारण जिला में हैं और पूर्वी चंपारण जिला के गंगा नदी के इस पार हम लोग आ चुके हैं, जहां पे लगभग माने तो अभी जहां भी जगह आप खाली देख रहे हैं, यहां पे तरबूज की खेती और यहां हरा सब्जी को लेकर के काफ़ी किसान जो कि है खुशी में है और खेती काफ़ी संलग्न तरीका, तरीका से कर रहे हैं। अभी आप देखेंगे तो ठंड का मौसम है और जो भी लोग हैं महलों में रात को आराम करते हैं। और एक किसान बंधु जो हैं, ये देख लीजिए खरपतवार का एक छोटा सा रूप दे करके और रात्रि में ये सभी लोग इसी में सोते हैं। जानवर का भी डर है, आने जाने का डर रहता है। और इसी में देखिए पंपी सेट चाचा रखे हैं, जब पानी पटाना होगा पंपी सेट को सेट को लगाएंगे। और रात में जो कि है इसी में जो कि है सोना भी है, इसी में खाना भी है। कितना मेहनत लगता है एक तरबूज की खेती करने में, शायद किसी को पता नहीं है, लेकिन जो किसान लोग हैं ये भली भांति जानते हैं कि कितना मेहनत किया जाता है। तो अभी हमारे साथ बिहार के पूर्वी चंपारण जिला के कुछ किसान लोग हैं और बिहार का पहला ऐसा जगह है जो तरबूज के जगह जो माना जाए तरबूज की खेती का एक हब है। यहाँ से अनेकों जिला में जाता है। अब आइए किसानों के साथ हम जुड़ेंगे, बन रहे हमारे चैनल के साथ और इस खबर को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। क्या नाम है चाचा जी आपका?
किशोर मुखिया।
अच्छा किशोर मुखिया जी, यहाँ तरबूज के खेती कवना महीना से चालू करी जाला?
ये लगभग कार्तिक से, कार्तिक महीना से।
कार्तिक महीना से चालू हो जाला?
हाँ, नहान से।
नहान से।
हाँ।
अच्छा, तरबूज के खेती हम लोग करतानी, कौन सा मौसम ऐसन बा जौन की तरबूज के खेती खातिर लाभदायक बा, कौन ऐसन मौसम बा जौन की ए, खतरनाक साबित होला?
हाँ, पानी ना छोड़ी छूटी तो माने तरबूजा होई।
मतलब बार, पा- बारिश बरस जाई तो तरबूज की खेती मतलब बर्बाद हो जाई, अगर बारिश ना होता तो लाभदायक बाटे।
तरबूज खत्म हाँ, बर्बाद हो जाई। हाँ।
अच्छा, तरबूज के खेती करेला कौन कौन जौन की बा अपन लोग खाद के उपयोग करेला?
ये यूरिया डी ए पी ये चलता।
मतलब शुरुआती में ही डाल दिया डी।
हाँ हाँ, शुरुआती में यूरिया डी ए पी।
हाँ।
हाँ, ये सब डाई सब दिए दिया जाता है।
ये कहाँ कहाँ तक अपने लोग के यहाँ के तरबूज जौन बा कौना कौना जिला तक पहुँचावल जाला?
ये बहुत जिला कहाँ कहाँ के नाम धरी, ये गोरखपुर कहाँ कहाँ,
बेसी गोरखपुर आ काठमांडू,
जी।
काठमांडू।
काठमांडू जाला हमनी के माल बेसी।
हाँ, गोरखपुर काठमांडू।
हाँ।
अच्छा,
हाजीपुर तक ले जाला फिर यहाँ से माल।
अधिक जौन किसान लोग बावे भाई लोग उ आज तरबूज के ही खेती से जौन की अपन जीवन यापन कर रहल बा। लेकिन एक टाइम ऐसा आवेला कि तरबूज के खेती करे में तो सब लोग संलग्न रहेला, लेकिन जब बाढ़ के पानी जब फिर ऊपर चढ़े लागेला तो फिर किसान लोग के जौन बा दिल के धड़कन तेज हो जाला। काहे कि सरकार के द्वारा कोनो प्रकार के मुआवजा ना बा, सरकार के तरफ से कोनो लोन ना बा।
ये सर हमने का बताएं सर एती
हाँ, चाचा और कुछ बतावल जाओ।
अरे कहा बताइल जाओ, खेती में तो इतना ना लगान बा, एकरा में बीघा में पचास हजार रुपया हमनी के लगाइला सर।
परिवार के गहना गुड़िया धो के खेती करे ओमे खर्च काहे सही बात नहीं।
अच्छा,
आ जब कोनो बाढ़ पानी माने अगता चला वाला चैत में एगो पानी आवेला, जब ई आ जाला तो हमनी के नाकदम बोला देवेला।
जी जी ज़्यादा जो कर्ज ले लेता है वो अपना खुद खुशी कर लेता है। ज, ज, हाँ जहर खा लेगा क्योंकि ज़्यादा खेती कर लेगा अगर पहले पानी आ जाएगा तो तो डूब जाएगा तो वो तो ख़त्म हो गया तब तो कहाँ से कर्जा सधाएगा।
मतलब जान मार लेता अभी क्यों? हाँ, डूब जाएगा, फसल बर्बाद हो जाएगा। अच्छा, आप लोग को पैसा कहाँ से लाके खेती करते हैं?
महाजन रौरा दूसरा तीसरा से
जैसे आपका पास है उनका पास है सोर्स लगाते हैं हाँ कुछ पैसा दीजिए बीस हज़ार पच्चीस हज़ार तीस हज़ार चालीस हज़ार।
पाँच रुपये सैकड़ा लीले सो।
मतलब ब्याजी पे।
जी सर
हाँ, पाँच रुपये सैकड़ा
हाँ, तो अ, सरकार तो एक तरफ बोलेगी छोटे किसानों को बैंक द्वारा लोन भी दिया जा रहा है, आप लोग को मिलता है लोन?
पाँच रुपये सैकड़ा। ऐसा नहीं मिला है कभी तक कभी नहीं मिला है।
है? आप गए हैं कि नहीं कभी लोन के लिए?
हम लोग खेती बाड़ी में रहते हैं तो अभी वैसा हम लोग को नहीं मालूम है।
मतलब अभी आपको पता नहीं है इसके विषय
नहीं किए हैं,
ना जी जी नहीं जी नहीं सर झूठ
में, कोई बताता भी नहीं आप लोगों को। जी चाचा।
कोई नहीं ना बताता है।
मूठ बोलने का।
अच्छा, ये जो आप लोग ऊपर से एक खरपतवार लगाए हैं, जैसे कि ए, जी
ठंडा खातिर है, पाला नहीं मारेगा,
पल्ला नहीं मारेगा।
मतलब
हवा बहेगा दू
पहले ठंडा नहीं लगेगा इसलिए उसी के लिए
हम्म,
उसको भी
लगता है।
अच्छा, उसको भी लगाया जाता है कि
हाँ
हाँ और पर्दा उसको थोड़ा हाँ और
उसको भी ठंडा नहीं लगे।
नहीं लगना चाहिए।
अच्छा, अगर बच जाता है, जैसे कि बारिश नहीं हुआ, बाढ़ नहीं आया, तो क्या फायदा हो जाएगा आप लोगों को तरबूज से?
पर्दा थोड़ा दिए।
बहुत फ़ायदा होगा।
हाँ,
फ़ायदा हो जाएगा, उससे निकल जाएंगे हम।
निकल जाएंगे तो हम लोग।
हम्म, निकल जाइएगा, मतलब उस साल बाजी तेज रहेगी।
हाँ। हाँ।
हाँ पानी नहीं है।
अगर बारिश हो जाता है, बाढ़ आ जाता है तो बर्बादी, उसमें कोई आप लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला, मतलब चला जाएगा पूरा।
बर्बादी। नहीं कुछ ना। पूरा।
एक भैया बता रहे थे कि हम लोग गहना रख कर, गिरवी रख करके भी खेती करते हैं, आखिरकार क्यों?
सही बात है।
सभी हम
यदि अगर आपसे मांगे नहीं दिए तब कुछ ना कुछ धर के आपको गिरवी रखेंगे तभी ना आप दीजिएगा वैसा हम लोग किए हैं।
मतलब ये, ये लक की खेती है, लक
हाँ अगर
हाँ लग
लग गया तो निकल गया।
हाँ पानी आ जाएगा तो हम लोग बर्बाद हो गए और पानी नहीं हुआ तो हम लोग का पूरा फसल
हाँ
आ दू किस्म के एकर कोनो वैल्यूए नहीं है सर ये खेती के, ये खेती के वैल्यूए नहीं है।
अच्छा खुशहाली खुशहाली हर परिवार से अच्छा से हो जाएगा आमदनी भी हो जाएगा हम लोग को।
जब
जी,
खेती हम लोग का बस यही है।
फूल लागी निकले नू तो दुइयो रुपया किलो पर कोई गाँव के मरनिहार हमनी के ना रहेला।
ऐसा बात है, कोई नहीं पूछने वाला रहता उस समय।
हाँ, दुइयो रुपया किलो पर कोई ना पूछेला।
आ कब निकला तो बिक्री हो जाएगा।
बस ये फागुन से निकले लगी नू तो सोलह सौ, पंद्रह सौ, अठारह सौ ये से कुंटल हम
अच्छा, आपके motihari जिला में सबसे ज़्यादा लालमी कहाँ निकलता है?
सबसे संग्रामपुर, Govindganj थाना।
संग्रामपुर। अच्छा, इस जगह का संग्रामपुर नाम क्यों पड़ा है, बताएंगे?
ए, तो पूर्व लोग बताता है जब भगवान श्री कृष्ण जी जब वहाँ से गोह धैले रहे, घरियार हाथी के धैले रहे, तो यहाँ आके वही जब पुकार कैलक तो यहाँ गोह के माने
हम्म,
लवकुश के संग्राम भल बा यहाँ।
ना तो लव कुश के साथ वो संग्रामपुर वो भी है।
माने ये सुने बा हमरो।
उ संग्रामपुर भइल कुछ दूर आगे बा अभी नीचा बा। यहाँ लव कुश के लड़ाई भइल बाप बेटा हनुमान से आश्रम बा होदा
हाँ उहे तो हम सुने बा।
अच्छा,
अभी दीघा नाम बा ओकर।
तो वही से यहाँ का नाम पड़ल संग्राम।
हाँ ई चीज काट काट के सब बगहा गइल बा।
यहाँ से मतलब इस इतिहास को वहाँ ले जाया गया है,
हाँ
हाँ
मतलब वहाँ हुआ नहीं है,
वाल्मीकि नगर
नहीं हुआ है
यही
हुआ यहाँ है, लेकिन
यहाँ।
यही हुआ है।
ले गया लोग वहाँ।
वाल्मीकि नगर वहाँ
हाँ
हाँ,
गया है।
बात पड़ा यही।
देखिए तो गंगा नदी के अब इस पार हम लोग आ गए हैं। यहाँ पे आपको अभी लालमी की खेती जो है वो काफ़ी जोरों पे चल रही है। लगभग दस हज़ार से ज़्यादा एकड़ में यहाँ लालमी का खेती लगाया गया है। और यहाँ लालमी की खेती में जिस प्रकार बच्चे को पाला जाता है, शायद हमको लग रहा है कि उस प्रकार यहाँ मेहनत करना पड़ता है, तब जाके लालमी का के पहले खेत तैयार होता है, फिर लालमी का बीज डाला जाता है। देखिए यहाँ लालमी का बीज निकल चुका है। अब इसके ऊपर जो है अब ठंड से बचाने के लिए खरपतवार लगाना चालू कर दिए यहाँ के किसान। आइए किसानों से बात करेंगे, उसके बाद आप जानेंगे कि लालमी की खेती करने में कितना ज़्यादा मेहनत लगता है। किस प्रकार
अभी फसल सभी सही है, अभी चल रहा है अच्छा। वो बाढ़ नहीं आएगा, पानी नहीं आएगा तो सफल सभी हमारा
पाला
मतलब हो जाएगा।
निकल जाएगा।
नहीं पड़ेगा तो सब फल पड़ जाएगा।
पाला नहीं पड़ेगा तो अच्छा।
पहला नहीं पानी से बचे।
अगर ठंड नहीं पड़ेगा तो बच जाएगा,
हाँ हाँ।
बच जाएगा हाँ।
आ, बच जाएगा तो समझिए कि लक आ जाएगा।
पूरा लोग आएगा।
तो अभी जो है हम लोग यहाँ बिहार के पूर्वी ही चंपारण जिला में हैं और हम लोग हर एक साल, अगले साल भी हम लोग यहाँ आए थे तो किसान जो है अपना दुख बताए कि यहाँ जब पानी आता है तो हम लोग बिल्कुल तरह से बर्बाद हो जाते हैं, यानी कहीं से कोई आय का स्रोत नहीं रहता।
अब पानी मेन बात तो पानी लगता है ना।
ये जो लालमी का खेती है, यहाँ के जो मुख्य किसान लोग हैं जिसके पास पैसा भी नहीं है, वो लोग गहना भी गिरवी रख के अपने घर का खेती करते हैं, क्योंकि खेती ही आधार है। खेती अगर रह गया तो समझिए कि परिवार चल जाएगा, नहीं रहा तो फिर एक साल लग जाएगा उनको बाहर भीतर जाके कर्ज सधाने में।
हाँ।
तो आपको जी
ना तो यहाँ में ना धान होला ना गेहूँ होला यह हमनी के लालमिये खेती जीवन बा।
धान गेहूँ यहाँ नहीं होता है, लालमी होगा।
ना बस टोटल लालमी।
देखिए ना कहीं है
अच्छा,
देखिए तो कोई धान का फसल
कहीं हर और चला
ये मिट्टी धान गेहूँ वाला ना है,
है है बाकी बाढ़ आ जाता है दह जाता है इसीलिए नहीं बोते हम।
दह जाता है। तो क्या यहाँ का जो ये जमीन है, जो जमीन है, तो इसके विषय में सरकार नहीं सोचती कि यहाँ का जो फसल बर्बाद होता है तो इन लोगों को,
ये ओ सरकार कहाँ कहाँ सोचे वो अपना गाँव तोपे कि हमारे गाँव तोपे।
हाँ, सरकार का नहीं तो पाया है का?
हाँ। ना सरकार को कहाँ तोपा है सरकार तो अपना ही से हैरान है।
हाँ
यहाँ दंगा वहाँ फरसात वहाँ भुखमरी तो वहाँ भुखमरी तो यहाँ ऊ तो वहाँ ऊ तो वहाँ ऊ ओकरा बाद विशेष इलेक्शन में मर जाता टेलू।
हाँ, क्या है सरकार का ज़्यादा इन्वेस्ट हो जाता है इलेक्शन में, मतलब मतलब सरकार क्या चाहता है कि इलेक्शन हो भले किसान मर जाए, हैं?
हाँ नेता हाँ ओ इलेक्शन में ओ मर जाए। आ ओकरा बाद यूरिया नहीं आवे हमनी के कोई लखन एक हक आदमी के सौ सौ बोरा डेढ़ डेढ़ सौ बोरा यूरिया आई हमरा यूरिया के ऊ प्रॉब्लम बा
अरे तो और क्या यूरिया नहीं मिलता है क्या? आप लोग बताइए
हाँ,
जे चार सौ रुपये बोरा पर नहीं मिलत यूरिया।
सरकार है।
अच्छा, सरकारी दर कितना है यूरिया का?
सब उ फैक्स में बा दू सौ सत्तर बा जननी आ एगो लहसुन दे देते लोग दू सौ चालीस रुपया के माने दू बोरा पर एगो तले उहे भौआ पड़ जाता चारे सौ रुपया ओकर कोनो दरकार नहीं है।
अच्छा, मतलब शोषण किया जा रहा है किसानों का।
ब्लैक में सर साढ़े चार सौ रुपये में एक बोरा यूरिया मिलता है साढ़े चार सौ रुपया लोग।
अच्छा, अब बिहार के किसान बिल्कुल तरह से बर्बादी के कगार पे जा रहे हैं, जहां दो सौ सत्तर रुपया सरकारी दर का यूरिया चार सौ रुपया बोरा खरीद के आज लालमी के खेती करने को मजबूर है। यूरिया के साथ साथ जो कि उसको डिब्बा को दिया जा रहा है छिड़काव करने के लिए, पानी में डाल के छिड़काव
डिब्बा है सर। हाँ छिड़काव करने के
हाँ जी हाँ छिड़काव
करने के लिए।
उसका कोई दरकार नहीं है हम लोग
अगर आप वो बोतल नहीं लेंगे तो फिर आपको यूरिया नहीं मिलेगा।
तो उसको जरूरी नहीं।
नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा।
तो सरकार ही बताए कि क्या यूरिया के साथ उस बोतल को देना जरूरी है? अगर जरूरी है तो किसान तो बर्बाद हो रहा है। तो बने रहे हमारे चैनल के साथ और खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। देखिए किसानों का हाल। अभी हम लोग पहुंच चुके हैं बिहार के पूर्वी चंपारण जिला में।